हमेशा याद रखिएगा, कभी भी पी, क्यू, एस या जी के बाद अंस आ रहा हो या एंस आ रहा हो तो एंस के लिए ई एन सी लिखें।
Welcome back to Aao sikhe aj. Aao sikhe aj के चैनल में आप सभी का स्वागत है। ये हमारा फ़ोन नंबर है, अगर आप हमारी कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हो तो इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। चलिए क्लास शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आज जो टॉपिक है ना बहुत ही ख़ास है और ये टॉपिक बहुत सारे बच्चों के लिए बहुत डिफ़िकल्ट है और मेरे लिए भी था, लेकिन जब मैंने इसको अच्छे से समझा तो मुझे बहुत आसानी से समझ में आ गया कि इसमें क्या डिफरेंस है और इसको लिखने में कैसे जाने। तो मैं चाहती हूँ कि क्यों ना मैं आपकी मदद भी कर दूँ, जितनी मेहनत मेरे को करनी पड़ी है इतनी आपको ना करनी पड़े और आसानी से आप इसे समझ सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मैं और भी अच्छे से आपकी मदद कर सकूँ और बहुत सारे रूल्स आपको सिखा सकूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि ए एन सी और ई एन सी को पढ़ना क्या है। क्या दोनों को एक ही जैसा पढ़ा जाता है या दोनों को अलग-अलग तरीके से पढ़ते हैं? तो देखिए, ए एन सी को आप एंस और अंश दोनों ही पढ़ सकते हैं। आप इसे एंस पढ़ते हैं तो भी सही है, अगर आप इसे अंश पढ़ते हैं तो भी सही है। तो आपको जैसे पसंद है आप वैसे पढ़ सकते हैं। लेकिन ई एन सी को कैसे पढ़ना है, अब ई एन सी को क्या पढ़ना है ये जान लेते हैं। तो ई एन सी को आप एंस भी पढ़ सकते हैं, अंश भी पढ़ सकते हैं। कई लोग इसे एंस पढ़ते हैं तो कई लोग इसे अंश पढ़ते हैं, लेकिन आप दोनों ही तरीके से इसे पढ़ सकते हैं क्योंकि दोनों तरीके इसके सही हैं। तो ये तो समझ में आ गया कि इसको पढ़ना कैसे है। अब एक और डाउट होता है कि इसको लिखना कैसे है, क्योंकि कई जगह ए एन सी लिखा जाता है अंश के लिए या एंस के लिए, कई जगह ई एन सी लिखा जाता है। दोनों को कब लिखना है, क्या इसको कहीं भी लिख सकते हैं? नहीं, लिखने में ऐसा नहीं करना है, लिखने में सोच समझ के ही लिखना पड़ेगा। ए एन सी को अलग लिखना है, ई एन सी को अलग लिखना है। तो इसके लिए मैंने एक बहुत आसान सा रूल्स बनाया है, वो जान लेते हैं। अब देखिए, अगर कहीं पर भी आपको एंस लिखना हो, आप एंस बोल रहे हैं या अंश बोल रहे हैं जो भी, तो हमेशा एंस लिखने से पहले आपको देखना है कि उससे पहले टी आ रहा है तो आपको ए एन सी लिखना है एंस के लिए या अंश के लिए। अगर आर आ रहा है एन से पहले तो आपको ए एन सी लिखना है, और अगर डी आ रहा है तो आपको ए एन सी लिखना है। अब आप कहेंगे थोड़ा सा डाउट है, समझ में नहीं आ रहा है, कैसे समझे? तो एक एक को अच्छे से समझ लेते हैं जिससे आपकी और ज़्यादा हेल्प हो सके। प्लीज़ पूरी वीडियो देखिएगा, नहीं तो रूल्स अच्छे से नहीं समझ पाएंगे। तो चलिए आगे देख लेते हैं। अब देखिए, जैसे हमने एक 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 करके वर्ड मीनिंग रखी है ताकि हम आपको अच्छे से समझा सकें। जैसे आप देख रही हैं अपीयरेंस, अपीयरेंस, तो आप देख रहे हैं रेंस बोल रहे हैं, तो यहाँ पर एस होगा, जैसे एस माना जाएगा ए एन सी को, लेकिन उससे पहले र आ रहा है, यानी कि रेस। तो ए एन सी से पहले क्या आ रहा है, यहाँ पर आर आ रहा है, तो हमने क्या लिखा है, ए एन सी लिखा है। तो आपको एस लिखना है, यहाँ पर एस या आस का साउंड होगा, तो आपको क्या लिखना है, ए एन सी लिखना है, ई एन सी नहीं लिखना है। ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आनी चाहिए। अगर ये समझ गए तो कभी भी गलती नहीं होगी, ठीक है। अब एक वर्ड मीनिंग से और समझ लेते हैं। सेकंड वर्ड मीनिंग है अटेंडेंस। हम बोलते भी अटेंडेंस यानी कि उपस्थिति। देखिए अटेंडेंस में क्या है, ए टी अटेंड लिखा है, अटेंड में आप देख रहे हैं डी है, उसके बाद क्या लिख रहे हैं एंस या फिर अंस। तो एंस से पहले क्या है, डी है, ध्यान से देखिए डी है, तो डी है तो हम क्या लिखेंगे, ए एन सी ई लिखेंगे। याद रखिएगा बहुत अच्छा है ये, अगर समझ में आ गया तो लिखने की दिक्कत ही ख़त्म। सबसे ज़्यादा बच्चों की इसीलिए दिक्कत होती है क्योंकि उन्हें रूल्स नहीं पता है, लेकिन अगर आपको रूल्स नहीं पता है तो हम इसी के लिए बैठे हैं आपको सिखाने के लिए। मैं बहुत सारी बुक्स रिसर्च करने के बाद, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा नॉलेज लेने के बाद आपके लिए एक वीडियो बनाती हूँ ताकि आपकी मदद हो सके। तो प्लीज़ मैं चाहती हूँ कि आप लोग सभी ये वीडियो देखें और आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी हो जाए। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपकी सच में इंग्लिश अच्छी हो सके। और अगर आप हमारी कोचिंग ज्वाइन करके और जल्दी इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो आप कोचिंग ज्वाइन आज से ही कर सकते हैं। चलिए आगे और जान लेते हैं। आप एक और वर्ड मीनिंग ले लेते हैं, जैसे रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस में आप देख रहे हैं टी आ रहा है, यानी कि टी आ रहा है, और टी के बाद क्या है, एंस। तो अगर आपको एंस लिखना है और इससे पहले टी है, आर है, तो क्या लिखेंगे, और एक और बताया था, तो क्या लिखेंगे, ए एन सी लिखेंगे। अब आप कहेंगे कि ये सही है क्या, सब में ऐसा लिख सकते हैं? हाँ बिल्कुल सब में लिख सकते हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। और रेजिस्टेंस का मतलब होता है प्रतिरोधक, यानी कि प्रतिरोध। आप इसमें हिंदी भी लिख सकते हैं। अब ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम बात कर लेते हैं ई एन सी कब लिखते हैं, तो इसकी भी बारे में अच्छे से समझ लेते हैं ताकि आप इसे भी लिख सकें। जान लेते हैं कि ई एन सी कब लिखना है। दोनों का मतलब एक ही है, यानी कि एंस एंस, लेकिन लिखने में दोनों अलग हैं। तो कहीं पर भी अगर ई आर डी नहीं होगा, सॉरी टी आर डी नहीं हो, जैसे आर है और एन आ रहा है तो ए एन सी लिखना है, टी है और एन आ रहा है तो ए एन सी लिखना है, और डी है फिर एन आ रहा है तो ए एन सी लिखना है। लेकिन टी आर डी नहीं है तो क्या लिखें, तो ई एन सी लिखें। समझ में आया? तो हमेशा याद रखिएगा अगर ये तीन लेटर हैं तो ही एन सी लिखें, मतलब ए एन सी लिखें, बाकी सभी जगह ई एन सी लिखें। सबसे ज़्यादा ई एन सी इसीलिए लिखा जाता है।
अब इसको और अच्छे से समझ लेते हैं एक और रूल से जो आपको बहुत मदद करेगा इसको समझने में। यहाँ पर देखिए एक रूल्स और है जो समझना आपको। ई एन सी कब लिखते हैं ये तो आपको बता दिया मैंने, लेकिन इसका एक और रूल्स है। जब भी आप किसी क्रिया, क्रिया का मतलब होता है वर्ब, जो हम काम करते हैं उसे हम क्रिया बोलते हैं और इंग्लिश में वर्ब कहते हैं। जैसे हंसना, बोलना, खाना पीना, ये सब वर्ब है। लेकिन अगर आप किसी वर्ब को संज्ञा में बदल देते हैं, संज्ञा यानी कि किसी भी चीज़ का नाम, जो भी चीज़ आपके आसपास है अगर उसका कोई नाम है तो वो संज्ञा है, यानी कि नाउन है। ठीक है, ये तो आपको समझ में आ गया कि क्रिया और संज्ञा क्या होती है, यानी कि वर्ब और नाउन किसे कहते हैं। तो इस पर ये चीज़ समझिए, अगर आप कोई वर्ब है और उसको नाउन में बदल रहे हैं, यानी कि क्रिया को अगर आप संज्ञा में बदल रहे हैं तो उसके लिए हम एंस लिखते हैं। समझ में आया? यानी कि अगर कोई वर्ब है और आपको उसे संज्ञा बनाना है तो आप उसमें एंस लिख दीजिए, उससे वो संज्ञा बन जाएगी। इसीलिए इसका यूज़ किया जाता है। नहीं समझ में आया? चलिए समझिए। जैसे लिखा है अटेंड, अटेंड का मतलब होता है उपस्थित होना, मतलब कहीं पर होना, ठीक है। लेकिन अगर आप अटेंड में ए एन सी लिख देते हैं, वो आपको पता है कि ए एन सी कब लिखना है और ई एन सी कब लिखना है। यहाँ पर डी है तो ए एन सी लिखेंगे। तो आप अटेंड यानी कि वर्ब है ये, क्योंकि वहाँ पर आप उपस्थित होना, जहाँ पर लास्ट में ना आ जाता है वो वर्ब होती है। अगर आप इसको वर्ब की जगह संज्ञा में बदलना चाहते हैं किसी नाम में, यानी कि अटेंडेंस, अटेंडेंस का मतलब होता है हाजिरी, तो वो एक नाम है, वो इंसान नहीं है, वो हाजिरी है। तो यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं। हमने क्या करा, एक वर्ब को नाउन में चेंज कर दिया, यानी कि उपस्थित होने को हमने उपस्थित बना दिया, ठीक है। तो इस तरीके से काम आता है ई एन सी या ए एन सी लिखना। तो इनका इनका लिखने में अगर आप कभी कोई स्पेलिंग लिखेंगे तो आप ये सोचते होंगे कि ई एन सी कब लिखना है, ए एन सी कब लिखना है, तो ये इस इस समय लिखना होता है। समझ टॉपिक बहुत खास है कि जा के लिए जी ई कब लिखे और जा के लिए डी जी ई कब लिखे। ये टॉपिक मैं कल सिखाने वाली हूँ, तो कल की रात नौ बजे वीडियो ज़रूर देखें। अगर आप लिखना सीखना चाहते हैं तो रेगुलर क्लासेस लीजिए, और अगर आप और भी जल्दी सीखना चाहते हैं तो हमारी कोचिंग भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो कल रात नौ बजे जिसमें हम आपको लिखने के रूल सिखाएंगे, और शाम को पाँच बजे हम पढ़ना सिखाते हैं, जिनको कुछ भी नहीं आता उन बच्चों के लिए क्लास है। तो चलिए बाकी कल मिलते हैं। Okay bye, good night, take care. Please video को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आप ही के लिए तो सब कुछ है और आप ही इस चैनल के नई मेंबर बनेंगे तो किसके लिए बनेगा, ठीक है। Okay bye.